सलामी मंच पर उपस्तित श्री संजय अरोराजी दिल्ली पूलिस आयुक्त श्री रोबिन हिभू जी दिल्ली पूलिस विशेशायुक्त प्रिक्षक दिर्गा में उपस्तित बारत सरकार के घुरू सचीव महोदाई निश्नल फोरेंसिक साइन्स उनिवर्सिटी के कुल्पती महोदाई दिल्ली पूलिस के सभी पूर्व पूलिस आयुक्त और आज की परेड में सामिल दिल्ली पूलिस के जवानों और दिल्ली पूलिस के परिवार जनों आप सभी को मैं दिल्ली पुलीस के स्थापना दिन की बहुत-बहुत सुबकामनाय और बधाई दिना चाहता हूँ मेरे लिए भी एक घर्व की बात है कि 75 साल की एक कक्षून परिम्परका आज मैं हिस्सा बन रहा हूँ आजादी के प्राप्त होने के दिन से लेकर आज तक दिल्ली पुलीस इसके गवरों मही इतियास से समग्र देश की प्रसंसाख प्राप्त करती रही है क्यूंकि यहाँ पर दुनिया भर के सभी देशों के दूतालय है राष्ट्रपती महोदय से लेकर सभी समविधानिक पद पर विराजमान महानुबव यहाँ निवास करते हैं दिल्ली पुलीस के चौक चौबंद व्यवस्ता से पूरी दुनिया भी इसकी बुरी बुरी प्रसंसा करती है मैं आज चीहत तर्वे के सापना दीन के दीन पर एपचत्तर साल की यात्रा करते करते जिनोंने अपनी जान गवाई है इस सभी जवानों को स्रद्धान जली देकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूँ हाल ही में जिनके अमर बलिदान ने हम सब को आँखों में आशू लाने के लिए मजबूर कर दिया यह बहदूर एस आई संभूद अयाल को भी याद करकर स्रद्धान जली करकर मेरी बात की सुरुवात करता हूँ मित्रो पुलीस और उसका कार्य आजादी के तुरंत बाद बदलना चाहिए था आजादी के पहले पुलीस के काम में कहीं सेवा का सुत्र नहीं था आजादी के पहले पुलीस का काम एक रूप से आंत्रिक सुरक्षा की व्यवस्ता सुचारू करना कानून और व्यवस्ता को ठिक ठाक बनाए रखना ये तो था ही परन्तु मुख्य रूप से अंग्रेजों के शाषन की हीतों की रक्षा करना ये ही पुलीस का दाईत्व था आजादी के बाद दिल्ली पुलीस सांती सेवा और न्याय के सुत्रों के साथ आगे बड़ी और ये उद्देश परिवर्तन के साथ ही ये 75 साल की यात्रा में दिल्ली पुलिस ने अपने कारियों में अपनी घतिविद्यों में और अपने विचारों में डेर सारा परिवर्तन लाया है और मैं निश्ची तुरूप से कह सकता हूँ ए परिवर्तन उद्वगामी है उद्वदिशा का है अभी अभी देश और दुनिया पूरा विश्व एक सदी की सबसे भयानक महामारी में से गुजरा और उस वक्त दिल्ली पुलिस का जो मानविय चहरा हम लोगों के सामने आया है इसने पूरे देश और दुनिया में दिल्ली पुलिस की छबी को बदलने का काम किया है दिल्ली पुलिस के जवानों ने कोरोना के वो काल के अंदर दिल्ली के एक एक भुरुद्ध व्यक्ति की चिंता की एक एक भीमार व्यक्ति की चिंता की चाहे उनके परिवार में कोई था या नहीं था दिल्ली पुलिस सदेव उनका परिवार जन्मान बनकर उनके साथ रही और उनके जान की रक्सा की ये करते करते कई दिल्ली पुलिस के जवान स्वयम कोरोना ग्रस्त भी हुए कई जवानों ने अपने जान का बलिदान भी दिया मगर दिल्ली पूलीस ने जब तक कॉरोना से समाज को मुक्ती नहीं मिली, हस्ते हस्ते अपनी ड्यूटी को सांती, सेवा और न्याय के सुत्र को चरितार्थ करने का काम चालू रखा और यह बहुत बड़ी उपलब्दी है मित्रो आज स्थापना दिन की परेड के साथ साथ कई सारी चीजों को साथ में जुडा गया है सबसे पहली काम मोबाइल टैबलेट ज़ारा पासपोर्ट का सत्यापन दिल्ली जैसे सहर में हम सब जानते हैं कि समय की किमत कितनी होती है अब दिल्लीक में बसे हुए भारत के नागरिकों को पासपोर्ट लेने के लिए पासपोर्ट के पुलिस स्टेटस का सत्यापन करने के लिए पंदरा दिन की रा नहीं देखनी पड़ेगी पांच ही दिन में उनको ये ओनलाइन मिल जाएगा और इसके साथ साथ कहीं पर जाने की जरूरत नहीं है एक साथ अपने घर पर ही ओनलाइन आप उसको प्राप्त कर सकते हैं रोजाना ओसत 2000 पासपोर्ट के एप्लिकेशन प्राप्त होते हैं और वो 2000 एप्लिकेशन का प्रोसेस अब ओनलाइन होने से जनता की सुविधा में बहुत बड़ी फरक आने वाला है सुविधाय बढ़ने वाली है और उनकी दिक्कते कम होने वाली है आज दिल्ली पुलीस में मोबाइल फोरेंसिक वहानों का सुभारम हुआ है ट्राइल बेस पर इसका पहले काम देख चुके हैं मित्रो आने वाले दिनों में दिल्ली देश का ऐसा पुलिस बल पहला पुलिस बल बनेगा जो छे साल और छे साल से ज़्यादा सजा वाले हर केस के अंदर फोरेंसिक टिम के विजिट के साथ ही इसकी जाच होगी मजबूत करने की बहुत जरूरत है और इसलिए एक साल पहले मैं दिल्ली पुलिस को कहा था दिल्ली पुलिस ने इसकी सुरुवात भी कर दी और अब ए फोरेंसिक वाहन जोडने के साथ साथ इसकी सत्व प्रतिसत पूर्ती भी होने वाली है जो वान अभी आपने देखे वो सीसी टीवी कैमरों के साथ LED स्क्रीन भी वहां उपलब्द है एक मिनी रेफ्रीजेटर भी उपलब्द है जिससे तरल प्रदासों का संग्रहन हो साएगा एक टेबल टॉप स्टीडियो माइक्रोस्कोप भी है और कुल 14 अलग अलग प्रकार की फोरेंसिक कीटों से युक्त ये वहन जब क्राइम सिन का विजिट करेगा तब सजा कराने के हमारे जो दो सिद्धी का प्रमान है इसमें बहुत बड़ी वृद्धी करेगा फोरेंसिक साइंस विश्व विद्याले के एन एफस्यू के दिल्ली परिसर में आज से सैक्सिक सुविधाओं के लिए भी एक बहुत आधूनिक बिल्डिंग 34 करोड रुपे से बना हुआ आज इसका लोकारपन हुआ है पांच हजार से ज्यादा वर्ग मिटर में फैला हुआ है बिल्डिंग विद्यार्थियों की सहायता करेगा और उनको एक अच्छे माहोल में अपना अध्यान और अपना रिसर्च करने के लिए एक अच्छा माहो रोल की पूर्ती करेगा और नब्बे आधुनिक चात्रावास के कमरे भी इसके साथ जोड़े गए हैं मित्रो फॉरंसिक्स जाच नियाय प्रक्रिया में बहुत महतुपूर्ण रोल आने वाले दिनों में रखने वाला है मोधी सरकार आने वाले दिनों में IPC, CRPC और Evidence Act ये तीनों कानुनों में आमूल चूर परिवर्तन लाने जा रही है ये तीनों कानुनों में परिवर्तन लाकर उसको हम आज के समय के अनुकुल बनाएंगे, उसको हमारे समविदान के स्पिरिट के अनुकुल बनाएंगे और उसको आंतरिक सुरक्सा सबसे मजबूत हो इस दिसा में इसे अनेक प्रकार के फॉरेंसिक और अन्यर साख्सकी उपलब्दियों से इसको और मजबूत बनाएंगे अगर एक करना है तो देश भर के अंदर फॉरेंसिक साइंस का जाला फिलाना पड़ेगा और वोही सुधारों में हम जिसका दिल्ली पुलिस ने अभी ट्रायल सुरू कर दिया है वो सुधार भी लाने जा रहे हैं कि छे साल और इससे ज्यादा अपराद वाले हर सजा वाले हर अपराद में फॉरेंसिक साइंस की टीम की विजिट को हम कंपलसरी करने जा रहे हैं अगर एक करना है तो हमें एक ट्रेंज मेन पावर चाहिए फॉरेंसिक साइंस के ख्षेत्र में निशनात हमारे युवा करमी चाहिए और इसकी उपलबदी के लिए देश के प्रदान म कंत्री नरेंद्र मोदी जी ने निस्टनल फोरेंशिक साइंस उनिवर्सिटी की स्थापना की और कम समय के अंदर निस्टनल फोरेंशिक साइंस उनिवर्सिटी अद देश के नौ राज्यों में अपने केमपर्स खोल चुकी है और आने वाले दिनों में लगबग लगबग द आज दिल्लीन में यह जो शुरुवात हुई है मैं इसका बहुत मन से स्वागत करता हूँ दिल्ली के पुलिस आयुक्त जी को मैं बधाई भी देना चाहता हूँ क्योंकि मैंने जब कहा तब मुझे लगता था कि कितना हो पाएगा मगर उन्होंने बहुत कम समय में परिपत्र भी किया और परिपत्र की पाल ना हो सके इस प्रकार की सभी व्यवस्ता यहाँ पर बनाई है इसका मुझे आनंद है और इसका आने वाले दिनों में बहुत बड़ा फाइदा होने वाला है दिल्ली पुलीस के सामने 2023 का साल बहुत महतुपूर साल है हम सब जानते हैं कि वर्स G20 में भारत की प्रिसिडंसी का वर्स है और जब कई देशों के राश्ट्राध्यक्स यहाँ पर आएंगे एक साथ आएंगे एकी स्थान पर इखटा होंगे और एकी स्थान पर विश्व दिल्ली पुलीस को सज रहना पड़ेगा मुझे आनंद है अब तक जितनी भी मीटिंग हुई है इसमें हमें उत्सा वर्दक समाचार मिला है और मुझे पुरा भरोसा है कि पुलीस आयुक संजे अरोडा के नित्रुत में दिल्ली पुलीस यह चुनोती को में भी यह चुने धंग से होगी मैं पिछली बार जब दिल्ली पुलीस के मुख्याले पर आया था तो भविश्य की चुनोतियों को ध्यान में रखकर 20 लिंब के अंदर सुधार की प्रक्रिया को हमने व्यक्याइद करी थी और यह 20 लिंब पर जो सुधार की प्रक्रिया व्यक्याइद की थी मुझे आनन्द है उसमें से 16 शेत्रों में बहुत अच्छी प्रगति हुए है जिससे आने वाले दिनों में दिल्ली पुलिस के काम में बहुत बड़ा सुधार होना ने दिल्ली पुलिस के रिफॉर्म दिल्ली की समगर दिल्ली की जन्ता के लिए बहुत महतोपुन होंगे ये दोनों मोर्चे पर 2014 से लेकर 2023 तक आमूल चूर परिवर्तन आये हैं कास्मीर में धारा 370 हटने के बाद आतंक बाद पर संपूर्ण वर्चस्व हमारी सुरक्सा एजन्सियों का दिखाई पड़ता है आप आंकरों को देखेंगे तो मालुम पड़ेगा कि कितनी बड़ी ग गटनाओं में आ रही हैं आतांकी गटना छोड़िये पहले आये दिन पत्राव होते थे जुलूस निकलते थे बंद के कॉल होते थे आज पूरा कस्मीर पत्राव बंद और जुलूस से मुक्त होकर लाखों सैलानियों की आगत आव भगत के अंदर पड़ा है करोडों लोग कस्मीर के अंदर यात्रा के लिए भी जाते हैं टूरिजम के लिए भी जाते हैं और सांत कस्मीर को देखकर मन का संतोस लेकर देश के कौने-कौने में जाते हैं यह बहुत बड़ा परिवर्तन कस्मीर की स्थिति में अभी आया है मित्रो इसके साथ साथ वामपंथी उग्रवाद कई दसकों से हमारे देश के लिए बड़ी चिंटा का कारण बना था एक जमाने में कहते थे काटवंडू से लेकर तिरुपति तक रेड कोरिडॉर बनाया है और हम इसको आगे बढ़ाएंगे मित्रो आज मैं कह सकता हूँ कि वामपंथी उग्रवाद विगत सालों में सबसे कम हिंसा के आंकडे कोई एक वर्स में आये हैं तो 2022 में आये हैं वो सिमट्टा सिमट्टा सिर्फ 46-46 पूली स्थानों तक सिमट कर रहे गाए यह बहुत बड़ी उपलब्दी हमारे सुरक्षा बलो की चुस्ती दुरस्ते की साथ वामपंथी उग्रवादी क्षेत्रों में वैक्यूम के एरिया में आगे बढ़े हैं हम विश्वास के साथ आगे बढ़े हैं साहस का परिचय देते हुए आगे बढ़े हैं और इसी का परिनाम है कि वामपंथी उग्रवाद सिमटता जा रहा है जारखंड और बिहार की बॉडरों पर बुरा पहाड और बाकी सारे ख्षेत्र को पून तया वामपंथी उग्रवाद से मुक्त कराने का काम हमारे सुरक्षा बलो ने किया है मैं इस मंद से भारत सरकार के और अनेक इंसरजन्सी फेलाने वाले ग्रूप कारे रत थे आज नौर्थीस के अंदर भी सांती प्रस्था पित हुई है अब सफा जो एक जमाने में मानव अधिकार के अंदोलन करता अंदोलन करते थे कि अब सफा को हटाईए हमने अब सफा हटाएंगे नहीं ऐसा 2014 में नहीं मुझे बात का आनंद है कि सुरक्सा बलोने और भारत सरकार ने इस प्रकार की स्थीति निर्मित की है कि साट प्रतिस्थत उत्तर पुर्व से आज अब सपा हट गया है और अब सपा हटा है क्योंकि वहां सांती बहाल हुई है मित्रों वहां पर आठ हजार से ज़्यादा युवाओं ने हत्यार छोड़ कर मेंस्ट्रिम में आने का पसंद किया है कई उग्रवादी संगठनों के साथ हमने समझोते किये हैं और समझोतों को स्पिरिट के साथ लागू किया है इसके कारण सरकार की और गुरु मंत्राले क की विश्वसनीता बड़ी है इसके कारण धेर सारे उग्रवादी संगठन सीजफायर में भी आये हैं और उनके समझोतों को अंतिम स्वरूप देने का काम हो रहा है राज्यों राज्यों के भीज में सिमा के जो विवाद है इसके लिए भी गुरु मंत्राले ने इनिसेटि सिथि अनिर्य राज्यों के सिमा के विवाद जो राज्यों की स्थापना से चल रहे थे इसको समापति करकर हमने सांतिका का म करा है आज मैं यहां आया हूं तब इतना जरूर कहना चाहता हैं कि-4 महिने पहले दिल्ली पुलिस, पंजाब पुलिस, राजस्तान पुलिस और NIA, ए चारो पुलिस बलो ने एक साथ मिलकर जो अंतर राज्ये गैंग्स हैं उत्तर भारत के अंदर उस पर नकेल कसने का काम सुरू किया था, मुझे बहुत आनन्द है कि बहुत बड़ी सफलता एक चारो पुलिस के युनिट को NIA की तत्वाधान में मिली है और इसमें दिल्ली पुलिस का भी बहुत बड़ा रोल है, नार्कोटिक्स के सामने लड़ाई में भी दिल्ली पुलिस ने भारत सरकार ने जो नसा मुक्त भारत का अभियान चला है, उसको पुक्ता करने के लिए, उसको मजबूत करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी है, हम मानते हैं कि देश की युवापिडी को और विशेशकर दिल्ली की युवापिडी को नसे से मुक्त कराना हम सब की सांजी जिम्मेदारी है, एक और तो नसे की और चले गए हैं, उनके पत्ती साहनुभूती रखकर उनको वापिस मेंस्ट्रिम में लाना, समाज में पुनप्रस्तापित करना है और दूसरी और नसे का कारोबार करने वालों के लिए कठोर से कठोर डंड दे कर उनको जहल की सलाकों के पीछे डालना है, ये दोनों काम बहुत अच्छे तरीके से हो रहे हैं और मैं मानता हूँ कि इसमें दिल्ली पुलिस की भी अहम भुमिका रही है, इसलिए दिल्ली पुलिस के सभी कर्मियों को मैं बहुत-बहुत साधुवाद और बधाई देना चाता हूँ, पुलिस आयुक्त को भी मैं बहुत बधाई देना चाता हूँ. मित्रो कल ही कैबिनेट में देश के प्रदानमंत्री जी ने दिल्ली पुलिस और सभी C.A.P.F के लिए हाउसिंग सैटिस्पेक्शन रिशियो बढ़ाने के लिए बहुत बड़े बजेट को एप्रू किया है और मुझे विश्वास है कि 2024 के चुनाओं में जाने से पहले हम देश के पुलिस सभी C.A.P.F और दिल्ली पुलिस के हाउसिंग सैटिस्पेक्शन रिशियो को 60 प्रतिस्तत से उपल ले जाएंगे इसका मुझे पूरा बरोसा है आज जब मैं यहाँ आया हूँ तब दिल्ली पुलिस के सभी जवानों को आपका जो सुत्र है आपका जो धेव्याक्या है सांती सेवा और न्याय इसी पत्थ पर आप आगे बढ़ते रहें दिल्ली देश की राजदानी है यहां की कानून और विवस्ता की परिस्तिती जिस तरह से आपने 75 साल तक सांधार काम करकर समाली है इसी प्रकार से आगे नई चुनोतियों को भी आप इसके सामने संगर्ज जारी रखेंगे इसका मुझे विश्वास है मैं फीर से एक बार स बार सकता शब जगो एक बार से नई च्neसंगि का ऱक्यादादा से बार से आपने व्यों मैं आप मैं झाप्जां कर